कल महाराष्ट्र और झारखंड के अंदर वोटिंग हुई। झारखंड में दूसरे चरण के लिए वोटिंग हुई, साथ ही में कई राज्यों के अंदर उपचुनावों को लेकर भी वोटिंग हुई और शाम ढलते ढलते एग्जिट पोल्स भी सभी लोगों के सामने आ गए। इन एग्जिट पोल्स के अंदर कहीं पर महाराष्ट्र में महायुति को जीतता हुआ दिखाया गया तो कहीं महाविकास अघाड़ी को जीतता हुआ इन एग्जिट पोल्स में दिखाया गया। वहीं झारखंड के अंदर इंडिया गठबंधन को कहीं जीतता हुआ दिखाया गया तो कहीं एनडीए गठबंधन का। तो अब जिस तरीके के जो एग्जिट पोल्स एक तरीके से सामने आए, वैसे तो देखिए एग्जिट पोल्स पर अब लोकसभा और विधानसभा चुनावों के बाद से अब लोगों का एक तरीके से कहा गया कि भरोसा थोड़ा कम हो गया, क्योंकि इन एग्जिट पोल्स ने लोकसभा विधानसभा के चुनावों में अपनी जिस प्रकार की किरकिरी कराई है उसे सबने देखा। लेकिन फिर भी इन एग्जिट पोल्स की बात की जा रही है क्योंकि एक आपको मोटा मोटा आकलन जो है वो इन एग्जिट पोल्स के जरिए देखने को मिल सकता है। हालांकि लोकसभा चुनावों में कुछ एग्जिट पोल्स 400 पार की बातें कर रहे थे BJP पार्टी के लिए, लेकिन वैसा होता हुआ कुछ भी नजर नहीं आया। ऐसे में बहुत से एग्जिट पोल्स फेल होते हुए भी नजर आए। लेकिन जब कल महाराष्ट्र के अंदर और झारखंड के अंदर ये चुनावी एग्जिट पोल्स आए तो उसके बाद कहा गया कि इन दोनों ही राज्य के अंदर कहीं ना कहीं अभी भी जो स्थिति है वो साफ नहीं हो पाई है, क्योंकि जहां एक तरफ महाराष्ट्र में महायुति और महाविकास अघाड़ी, इन दोनों के बीच में ही कांटे की टक्कर दिखाई जा रही थी कि इसमें से कोई भी जीत सकता है, तो वहीं कुछ एग्जिट पोल्स महायुति को जीतता हुआ बता रहे थे, कुछ महाविकास अघाड़ी को। वहीं महाराष्ट्र के अंदर सबसे बड़ी चीज कल जो हुई है वो आपको मैं बता दूं कि 30 सालों का रिकॉर्ड महाराष्ट्र में टूट गया है वोटिंग का, और जो ये वोटिंग का प्रतिशत था वो शाम होते होते तक बढ़ता गया है। और आप समझ सकते हैं कि एक तरीके से आप इस तरीके से भी देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं महाराष्ट्र की जनता जो है वो वर्तमान सरकार को लेकर आक्रोश में रही होगी, जिस कारण ज्यादातर लोग जो हैं वो घरों से निकले और घरों से निकलकर उन्होंने वोटिंग की। लगभग मैं आपको बता दूं कि पैंसठ दशमलव एक प्रतिशत वोटिंग जो है कल महाराष्ट्र के अंदर हुई है और ये तीस सालों का रिकॉर्ड जो है कल वो टूट गया है। एक तरफ देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि महाराष्ट्र के अंदर जो रिकॉर्ड तोड़ वोटिंग हुई है तो उससे कहीं ना कहीं हमारी महायुति को फायदा होगा, क्योंकि जब भी रिकॉर्ड तोड़ वोटिंग होती है तो उसमें महायुति को फायदा होता है। वहीं नाना पटोले भी कहते आए कि जनता जो है वो सही लोगों को चुनेगी। तमाम बयान जो है इस बीच में सामने आने लगे। लेकिन कल के जो एग्जिट पोल्स थे वो बहुत कुछ इशारा कर रहे थे, बहुत कुछ बता रहे थे। आगे मैं बात करूं उससे पहले इन एग्जिट पोल्स पर एक बार आप नजर डालिए। महाराष्ट्र के विधानसभा चुनावों के अंदर जो एग्जिट पोल थे उसके अंदर बहुत से ऐसे एग्जिट पोल्स थे जिसमें बताया गया कि महायुति जीत रही है और कहीं महाविकास अघाड़ी। तो भास्कर रिपोर्टर्स पोल अगर आप देखेंगे तो इसमें 125 से 140 सीटें जो हैं वो महायुति को मिलती हुई दिखाई गई। वहीं महाविकास अघाड़ी को 135 से 150 सीटें मिलती हुई दिखाई दी गई। वहीं 20 से 25 सीटें जो हैं वो बाकी अन्य को मिलती हुई दिखाई दी। तो एक तरीके से देखा जाए तो भास्कर ने जो अपना जो ये सर्वे दिया है बहुत ही नपातुला सर्वे दिया है और एक तरीके से महाविकास अघाड़ी की यहाँ पर सरकार आप कह सकते हैं कि बनते हुए दिखा रहे हैं और टक्कर भी कांटे की दिखा रहे हैं, तो यहाँ पर कुछ भी साफ नहीं हो पाया। वहीं न्यूज 18 मैट्रिक्स के अंदर अगर आप देखें तो 150 से 170 सीटें जो हैं वो महायुति के लिए, 110 से 130 सीटें जो हैं वो महाविकास अघाड़ी को दिखाई गई हैं। वहीं 8 से 10 सीटें जो हैं वो बाकी अन्य के खाते में दिखाई गई हैं। तो आप देखें न्यूज 18 जो कि इसमें दिखाया गया कि महायुति की सरकार जो है वो महाराष्ट्र के अंदर बन रही है। वहीं अगर हम आगे की तरफ बात करें तो देखिए चाणक्य स्ट्रेटेजीज के अंदर दिखाया गया है कि एक सौ बावन से 160 सीटें जो हैं वो महायुति को मिल रही हैं और 130 से 138 सीटें जो हैं वो महाविकास अघाड़ी को मिल रही हैं और बाकी अन्य को 6 से 8 सीटें मिल रही हैं। पीपल्स प्लस के अंदर देखें तो ये 175 से एक सौ पंचानवे, मतलब आप देख सकते हैं कि कितनी भारी मात्रा में यहाँ पर दिखाया गया है कि महायुति ताबड़तोड़ तरीके से जीत रहा है। वहीं 85 से 112 जो है वो सीटें महाविकास अघाड़ी को दिखाई गई हैं। वहीं 7 से 12 जो है वो बाकी अन्य के खाते में दिखाई गई हैं। इलेक्टोरल एज के अंदर 118 और 150 सीटें लगभग इन्होंने महाविकास अघाड़ी को दे दी। एक तरीके से इन्होंने सीधा-सीधा महाविकास अघाड़ी को जीतता हुआ बता दिया और बाकी अन्य जो है वो 20 के पास। पोल डायरीज 122 से 186 और ये 59 से 121, 12 से 29 बाकी अन्य को दी गई हैं। बाकी रिपब्लिक में देखें तो 137 से एक सौ सत्तावन सीटें महायुति को और 126 से 146 सीटें जो हैं वो महाविकास अघाड़ी को। यहाँ पर भी आप देखें तो बड़ा ही नपातुला एक आंकड़ा यहाँ पर देखने को मिल रहा है और 2 से 8 सीटें बाकी अन्य। और लोकशाही मराठी रुद्र के अंदर दिखाया गया 128 से 142 सीट्स और 125 से 140 सीट्स महाविकास अघाड़ी को दिखाई गई हैं। 18 से 23 सीट्स जो हैं वो बाकी अन्य को दिखाई गई हैं। और एसएस ग्रुप और लोकपोल इनके अंदर भी देखा जाए तो एसएस ग्रुप में 127 से 135 सीटें और बाकी महाविकास अघाड़ी को एक से 155 और बाकी अन्य को 10 से 13 सीटें। लोकपोल को अगर आप देखें तो 115 से 128 बता रहा है, एक सौ इक्यावन में से एक सौ बासठ और बाकी अन्य को अगर आप देखें तो 5 से 14 सीटें। अगर आप पोल्स ऑफ पोल्स यहाँ पर देखेंगे तो 135 से एक सौ सत्तावन सीटें महायुति के पास जा रही हैं, 123 से 140 सीटें जो हैं वो महाविकास अघाड़ी के पास जा रही हैं और बाकी जो बची हुई सीटें हैं वो 10 से 15 एक तरीके से महायुति की यहाँ पर ये सरकार बनते हुए दिखा रहे हैं। लेकिन आप सबसे बड़ी चीज आप ये नोटिस करिए कि जिस तरीके से कल रिकॉर्ड तोड़ वोटिंग हुई है तो इस रिकॉर्ड तोड़ वोटिंग के अंदर सबसे ज्यादा वोटिंग जो है वो कल महाराष्ट्र के अंदर हुई, 30 सालों का रिकॉर्ड टूट गया। और जो ये तो आपने एग्जिट पोल्स देखा, जो महाराष्ट्र के चुनावों के अंदर जो ओपिनियन पोल आया था, महाराष्ट्र के चुनावों से जो पहले ओपिनियन पोल था आईएनएस मैट्रिक्स का था और लोकपोल का, ये क्या कुछ कह रहा था उस वक्त? देखिए महायुति को आईएनएस जो था 145 से 165 सीटें दे रहा था, वहीं 106 से 126 पर महाविकास अघाड़ी को सिमटता हुआ दिखा रहा था। लोकपोल ओपिनियन सर्वे कह रहा था कि 115 से 128 सीटें जो है वो महायुति को, महाविकास अघाड़ी को एक सौ इक्यावन से एक सीटें जो है वो दी जाएंगी। ये लोकपोल का ओपिनियन सर्वे जो था वो यहाँ पर दिखाया गया था। वहीं झारखंड को लेकर भी इन्होंने दिया था, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। लेकिन अभी हम महाराष्ट्र की यहाँ पर बात कर रहे हैं। महाराष्ट्र क्योंकि कल के आप देख सकते हैं कि बहुत सारी जगह देखने को मिला, कई तो कहा गया कि बहुत से ऐसे न्यूज़पेपर्स थे जिसके अंदर देखिए BJP जो थी वो अपना धुआंधार प्रचार प्रसार कर रही थी, जबकि चुनाव का कल समय था, आचार संहिता लगी हुई थी, ऐसे में तब भी बहुत सी ऐसी तस्वीरें भी देखने को मिली थी। इस बीच में सबसे बड़ी चीज ये कहा गया कि, कि महाराष्ट्र के अंदर जो ये मतदान का प्रतिशत बढ़ा है ना, उसके पीछे कहीं ना कहीं अपोजिशन है। अपोजिशन ने एक तरीके से जिस तरीके से धुआंधार तरीके से एक तो प्रचार प्रसार किया, साथ ही में सरकार की नीतियों को और सरकार की जो आप कह सकते हैं कमियों को गिनाने का काम जो था इस बार विपक्ष ने महाराष्ट्र में बहुत ही तगड़े तरीके से किया है। क्योंकि लोकसभा चुनावों में हमने देखा कि लोकसभा चुनावों के अंदर किस तरीके से महाराष्ट्र के अंदर महायुति एक तरीके से काफी ज्यादा नीचे आ गए थे, उसमें BJP पार्टी जो थी कितना बड़ा झटका उसको वहां पर लगा था। और सबसे बड़ी चीज ये थी कि जो इतना करीबी मुकाबला था उसके अंदर एक और फैक्टर ये बन गया था कि लोकसभा चुनावों के अंदर महायुति में तीन दलों में BJP, शिवसेना, एनसीपी, इन सभी ने कुल मिलाकर बयालीस दशमलव इकहत्तर प्रतिशत वोट हासिल किए थे। और बाकी जो महाविकास अघाड़ी के तीन प्रमुख सहयोगी कांग्रेस, शिवसेना, यूबीटी और एनसीपी, एसपी, इन लोगों ने तिरालीस दशमलव इक्यानवे प्रतिशत वोट हासिल किए हैं। और मतदान में कम से कम तीन से पांच दशमलव प्रतिशत की बढ़ोतरी तय करने का एक प्रमुख फैक्टर के रूप में उभर सकती है कि चुनाव जो है वो कौन जीत रहा है। महाराष्ट्र के अंदर की आपने स्थिति देखी, वहीं अगर आप 2019 के अंदर आप अगर मैं आपको बता दूं कि जो 2019 का महाराष्ट्र का जो सर्वे आया था उसमें सिर्फ एक एग्जिट पोल जो था वो सही निकला था। सिर्फ एक एग्जिट पोल जो था 2019 में सात एग्जिट पोल्स आए थे और अब तो काफी ज्यादा ये मात्रा बढ़ गई है, उसमें से सिर्फ एक एग्जिट पोल सही निकला था। और इसके अंदर आगे अगर आप देखें तो 2014 के अंदर चार में से तीन एग्जिट पोल्स जो थे वो महाराष्ट्र के अंदर ठीक निकले थे और 2009 में सिर्फ दो ही एग्जिट पोल सही निकले थे। और अब सबसे बड़ा सवाल है कि इस बार कितने एग्जिट पोल्स जो हैं वो सही निकलते हैं, क्योंकि बहुत ही इस बार अगर आप कहें तो बहुत ही नपे तुले ढंग से जो है एग्जिट पोल्स के अंदर सीट्स देने की कोशिश की गई है, क्योंकि बहुत किरकिरी जो है वो हमने पिछले चुनावों के अंदर देखी। तब ऐसे में ये अनुमान लगाना देखा जाएगा कि किसको कितनी सीटें मिलती हैं, क्योंकि और बहुत सी एजेंसियों ने ना तो एक तरफ महायुति को ही जीतता हुआ दिखाया है, ना ही महाविकास अघाड़ी को ही देखता जीतता हुआ दिखाया है। तो ऐसे में महाराष्ट्र की क्या स्थिति बनेगी, ये सबसे बड़ा सवाल है। वहीं अगर मैं आपको झारखंड का भी दिखाऊं तो झारखंड के अंदर भास्कर का रिपोर्टर पोस्ट जो था उसमें सैंतीस से चालीस सीटें एनडीए को, इंडिया को छत्तीस से उनतालीस, बाकी अन्य को दो, न्यूज 18 मैट्रिक्स को बयालीस से सैंतालीस, पच्चीस से तीस इंडिया को, एक से चार जो है बाकी अन्य को, P M A R Q इकतीस से चालीस एनडीए को, सैंतीस से सैंतालीस इंडिया को, बाकी अन्य को जीरो। चाणक्य स्ट्रेटेजिस्ट को 45 से 50 सीटें, 35 से 38 सीटें इंडिया गठबंधन को, बाकियों को तीन से पांच सीटें। पीपल्स प्लस को 44 से तिरपन सीटें एनडीए ने को दी गई हैं इसमें, और 25 से सैंतीस सीटें इंडिया गठबंधन और बाकी को पांच से नौ सीटें। टाइम्स नाउ जेवीसी के अंदर 40 से 44 सीटें जो हैं वो एनडीए को दी गई हैं और 30 से 40 सीटें जो है इंडिया गठबंधन को। एक्सिस माई इंडिया को 25 सीटें एनडीए की तरफ से और एनडीए को दी गई हैं और इंडिया को तिरपन सीटें, बाकी अन्य को तीन। सी वोटर्स में एनडीए को 36 और इंडिया को 26 और बाकी अन्य को 19 सीटें। और पोल्स ऑफ पोल्स में अगर देखा जाए तो 33 से 42 सीटें एनडीए और 30 से उनतालीस सीटें इंडिया और बाकी अन्य जो है दो से छह। पोल्स ऑफ पोल्स अगर हम दोनों का ही समअप करके एक तरीके से निकालें तो दोनों जगह पर एक तरीके से वहां एनडीए और यहाँ महायुति जीतता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन ये एग्जिट पोल्स कितने सच साबित होते हैं हरियाणा के चुनावों के मुकाबले और लोकसभा के चुनावों के मुकाबले, ये सबसे बड़ा सवाल है। बहरहाल आप लोग इस बारे में क्या कुछ कहेंगे, जिस तरीके से चुनावी एग्जिट पोल्स आए हैं, आप में से कितने लोग अब इस पर खैर विश्वास, मुझे लगता है कि बहुत से लोगों का विश्वास, बहुत से लोगों की उम्मीद जो है इन एग्जिट पोल्स के बाद टूटी है, लेकिन फिर भी इन एक बार इनको हमें देखना जरूरी है क्योंकि चुनावों से पहले ये एग्जिट पोल्स देखे जाते हैं, तो अब देखा जाएगा कि एग्जिट पोल्स कितने सच साबित होते हैं और कितने झूठ साबित होते हैं। बहरहाल आप लोग इस बारे में क्या कुछ कहेंगे नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और ऐसी अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Online News Bharat. मैं आपके साथ शालिनी, धन्यवाद।